Hello guys, Ishank and you are watching Study Steno Jobs Fun. Guys आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एयरफोर्स एयरमैन एक्स वाई के जो मेडिकल चल रहे हैं बरेली में कैसा उनका रिव्यू हुआ है उसके बारे में आपको आज के इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो बाकी यूट्यूबर्स ने आपको बता दिया होगा कि इसके प्रोसीजर कैसे चल रहा है, अलग-अलग जगहों में इसका प्रोसीजर कैसा चल रहा है, वो सब आपको पता होगा। तो मैं इस वीडियो में उसकी बात नहीं करूंगा कि मेडिकल का प्रोसीजर क्या है। अगर आपको बरेली के मेडिकल के प्रोसीजर की जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, मैं इसके लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो अब आपको पता ही होगा phase one phase two clear हो गया है। अब मेडिकल जो है वो 9 जुलाई से शुरू हो गए हैं हर जगह में। तो मैं आपको 11, 12 और 13 जुलाई को मैं बरेली में जो मेडिकल का रिव्यू है उसकी जानकारी देना चाहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं 11 जुलाई की। 11 जुलाई के जो बच्चे थे उनमें 45 में से 45 टोटल प्रेजेंट थे, सबके सब आ रखे थे। तो 45 में से सिर्फ और सिर्फ 15 बच्चों को ही ग्रीन कार्ड मिला, ओनली 15 बच्चों को ही ग्रीन कार्ड मिला। और अगर हम बात करें 12 जुलाई वालों की, तो 12 जुलाई वालों का देखो, एक बात बताना मैं भूल गया कि आपको जो है वो मिनिमम 2 डेज़ लगेंगे आपका मेडिकल क्लियर होने के लिए। 11 जुलाई वालों को 2 डेज़ लगे थे और 13 जुलाई वालों को, सॉरी, 11 जुलाई वालों को 2 डेज़ और 12 जुलाई वालों को 3 दिन लगे थे मेडिकल क्लियर होने के। 12 जुलाई वालों को 3 दिन इसलिए लगे थे क्योंकि वहाँ बारिश हो गई थी, जिस वजह से थोड़ा काम हल्का हो गया था उनका। ठीक है, तो हम बात करते हैं 12 जुलाई की मेडिकल का जो रिव्यू है वो क्या था। तो देखो, 12 जुलाई में जो टोटल बच्चे थे 45 के 45 प्रेजेंट थे, उसमें से सिर्फ और सिर्फ 22 बच्चों को ही ग्रीन कार्ड मिला, बाकी सबको रेड कार्ड मिला। उसमें से देखो, दो को परमानेंट था, दो को परमानेंट मेडिकल था, एक के हाथ में कैरिंग एंगल था और एक की जो हाइट थी वो बहुत ज़्यादा छोटी थी, मीन्स 150 उसकी हाइट नापी गई थी और उसका वेट भी कम था, तो वो तो कंफर्म बाहर ही हो जाएगा लास्ट में, इसलिए वो लास्ट के दिन, तीसरे दिन वो आए ही नहीं, वो दोनों आए ही नहीं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं 13 जुलाई की। 13 जुलाई में टोटल 45 के 45 प्रेजेंट थे और उन 45 में से सिर्फ और सिर्फ 12 को ही ग्रीन कार्ड मिला, बाकी सबको रीमेडिकल मिल गया है, जितने भी बचे थे उसमें सबको। तो ये सोचने की ज़रूरत नहीं है आपको कि मेडिकल बहुत ज़्यादा कठिन हो रहा है। उनको भी सिर्फ छोटी-छोटी चीज़ों में, जैसे डीएनएस हो गया, दांत दांत हो गए, इन छोटी-छोटी चीज़ों में ही बहुत ज़्यादा कम बच्चे ऐसे होंगे जिनको मेन मेजर प्रॉब्लम में ही रीमेडिकल मिला हो, बाकी सबको रीमेडिकल नॉर्मल चीज़ों के लिए मिला है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
कि मेडिकल बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। मेडिकल करने वाले काफ़ी कोऑपरेटिव हैं, काफ़ी अच्छे लोग हैं, वो आप लोगों का, आप लोगों की काफ़ी सहायता कर रहे हैं। जैसे एक बच्चा था हमारे ग्रुप में जिसकी आइज़ में प्रॉब्लम थी, मीन्स उसकी आइज़ जो थी उसका जो नंबर आया था वो सिक्स बाई ट्वेंटी फोर नापा गया था एयरफोर्स वालों ने, लेकिन वो उन, उसको बोला कि वो प्रिस्क्रिप्शन लेके आए। जब वो डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन लेके आया तो उसमें सिक्स बाई नाइन लिखा था उसका। तो जो ऑफिसर था वो कंफ्यूज हो गया, वो ऐसा कैसे लिख दिया उसने। उसने उसको दो तीन बार बुलाया और चेक किया उसका, बट फाइनली उसको लास्ट में रीमेडिकल मिल ही गया। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, मेडिकल बहुत अच्छी तरीके से हो रहा है। अगर आपको कोई मेजर प्रॉब्लम है तभी आपको रीमेडिकल मिलेगा, अदरवाइज़ छोटी छोटी चीज़ों के लिए रीमेडिकल अगर आपको मिलता है तो वो आप क्वालिफाई कर जाओगे। अगर किसी का कोई क्वेश्चन है रीमेडिकल के बारे में या कोई कुछ पूछना चाहता है तो कमेंट कर सकते हैं आप नीचे। और अगर आपको बरेली का जो मेडिकल है उसका प्रोसीजर जानना है तो आप कमेंट करें, मैं उसका अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। और गाइस मैं आपको बता दूं कि मैं कुछ ही दिनों में जो फिज़िक्स और मैथ्स और इंग्लिश के जो एयरफोर्स के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, डबल ए के होने वाले हैं, नेवी एसएसआर के होने वाले हैं, उनके लिए एक वीडियो बनाऊंगा जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो thank you guys for watching this video and have a good day.